Hello and welcome back to Hashtag Data Science 23 और ये हमारी आखरी वीडियो है Introduction to Data Science Theory सेरीज की और आज हम एक बहुत ही छोटे मगर important concept के बारे में बात करेंगे that is Building Data Capabilities So without any further delay, let's get started So जो हमारा आज का topic है Building Data Capabilities अर्टिकल पर based है जो लिखा गया था मौनिका रोगाती द्वारा तो मौनिका रोगाती जो है एक बहुत बड़ी Data Scientist है Computer Scientist है Former Vice President of Data है जो बोन की और उससे पहले Senior Data Scientist रह चुकी है LinkedIn में तो मौनिका रोगाती जी ने एक आर्टिकल लिखा June 2017 में Link आपको description में मिल जाएगा उन्होंने उस आर्टिकल में कहा कि माने या ना माने Companies जो है वो AI के लिए अभी ready नहीं है या तो वो अपने पहले Data Scientist हायर कर रही है या फिर उनकी Company में उतनी Data Literacy नहीं है लेकिन जो major scenario है जो major दिक्कत है वो ये है कि Companies Lack Data Infrastructure मन्दब प्रॉपर Data Infrastructure नहीं है जिसकी वैसे वो Data Science की Full Capabilities का इस्तमान नहीं कर पाती मॉनिका रुगाती जी ने इस आर्टिकल में एक बहुती बड़ी है कॉंसेट का जिक्र किया वो है Hierarchy of Data Science Needs जो further based है Mass Loss Hierarchy of Needs में Mass Loss Hierarchy of Needs जो है वो एक Motivational psychological theory है जो सबसे पहली बार 1943 में publish हुई थी अगर आप इस theory के बारे में डीटेल में पढ़ना चाहते हैं तो मैं link description में डाल दूँगा लेकिन major takeaway के बारे में बात करेंगे तो जो major takeaway है Mass Loss Hierarchy of Needs का वो ये है कि हर एक individual की कुछ needs होती है और वो needs तीन level में classify किया सकती है पहली आपकी basic needs दूसरी है आपकी psychological needs और तीसरी है self actualization needs तो जो आपकी basic needs है वो है आपकी physiological needs food water warm rest security needs belongingness and love needs psychological needs में आती है esteem needs prestige and feeling of accomplishments ये आपकी psychological needs में आती है जो आपका last level है self fulfillment ये self actualization का मैसलो का कहना था कि हर एक व्यक्ति के पास self actualization तक पहुचने की काबिलियत है लेकिन शर्त ये है कि उससे नीचे की सारी needs fulfill होनी चाहिए और उसी order में होनी चाहिए मतलब higher order में जाने से पहले आपके नीचे वाली needs fulfill होनी चाहिए in short अगर हम इसको हिंदी कहावत में इसका रुपांतरन करें तो बहुत अच्छा रुपांतरन बैठता है भूके पेट ना भजन होई गोपाला ले तेरी कंटी ले तेरी मौला तो जो हमारी data science hierarchy of need है वो इसी hierarchy पर based है इसी hierarchy से inspired है अब हम एक एक level को समझने की कोशिश करेंगे तो data science needs में जो हमारा पहला step है जो हमारा पहला चरण है वो है data collection का तो इसमें हमें इस बात का ध्यान रखना है इस infrastructure का ध्यान रखना है कि हमारी data needs क्या है और हमारे पास क्या available है जो data हमारे पास आ रहा है या हम relevant user interactions को record कर रहे है क्या data हमारे पास किसी physical sensor की थुरू आ रहा है क्या कोई ऐसा method हो सकता है कोई ऐसा instrument हो सकता है जो अभी तक develop नहीं किया गया है लेकिन उससे data collect करना असान है तो सही data set का चुनाव करना सही तरीके से data collect करना ये हमारा पहला level है पहला चरण है जो दूसरा step हमारे पास है या दूसरा चरण हमारे पास है वो है data flow का तो जहां से हमें data मिल रहा है क्या वो reliable source है क्या reliable stream है मतलब लगा था data आ रहा है कहीं उसमें ऐसा तो नहीं कुछ breakage हो रहा है क्या proper ETL pipeline है ETL pipeline का मतलब है extract, transform and load data मतलब data properly extract हो रहा है transform हो रहा है जिस form में हमें required है और properly load हो रहा है systems में हम data को जहां store कर रहे है वहाँ से access करना आसान है की नहीं है because reliable data flow is the key of doing anything with data तो एक reliable data का flow होना बहुत ही important है दूसरे चरण में जो तीसरा चरण है बहुत ही कुख्यास यानी infamous चरण है वो है data cleaning का इस stage में हमें पता चलता है कि जो हमने data collect किया है उसमें कुछ missing तो नहीं है हमारे sensors reliable है या नहीं है कुछ हमने misinterpret तो नहीं कर लिया है हो सकता है कि इस level पर हमें pyramid में वापत जाके check करना पड़े कि हमारी foundation solid है या नहीं है जो हमारा चौथा चरण है जो fourth step है वो है जहाँ पर हम traditionally business intelligence या analytics के बारे में सूचते हैं वो है data aggregation और data labeling इस चरण में हम वो metrics define करते हैं जो हम track करना चाहते हैं वो features हम define करते हैं जो हम आगे जाके machine learning या फिर AI model में use करेंगे training data को हम design करना शुरू कर देते हैं और हम अपने data को level करना शुरू कर देते हैं जिससे यह तया होता है कि हम क्या predict करना चाहते हैं या हम क्या learn करना चाहते हैं अब जो हमारा experimentation होता है वो हमारे fifth step पाचवे चरण में होता है जो हमने design किया उसको हम A-B testing के माध्यम से या किसी और method से अपने users पर test करते हैं data collect करते हैं learn करते हैं जो हमने matrix define गी थी उनके base पर हम data collect करते हैं और उस collected data के base पर हम hyper tune करते हैं hyper parameters को और जो हमें new insight मिलते हैं जिनको feature creation कहते हैं and not feature engineering feature engineering वाला काम पहले ही हो चुका है तो feature creation की help से हम अपनी performance को काफी हद तक improve कर सकते हैं and that's it that's how we set up a proper AI और ML pipeline तो जब भी हम data capabilities build करेंगे either in an organization और individually तो हम layer wise layer काम करेंगे पहले हम नीचे की layer पर काम करेंगे तब ही हम उपर बढ़ेंगे अब हो सकता ही कुछ terms यहाँ पर advance लग रहे हो कुछ terms समझ ना आ रहे हो तो यहाँ पर यही समझना है कि हमें क्या समझना है तो hierarchy of data science needs एक बहुत अच्छा perspective देती है data capabilities को बनाने की skills को सीखने की now we are instrumented सब कुछ set है data clean है organized है एक proper ETL flow है अब जो इसमें note करने वाली बात है वो यह है कि out of these five stages चार stages में जो काम था वो सिर्फ और सिर्फ data का था पहले data collect करना फिर data store करना फिर data को explore करना transform करना और चौते step में data को level करना जो main काम सा machine learning का वो था last stage में जो एक harsh reality है data science की कि 80-90% of the time है वो data cleaning, data modeling, data aggregation और data labeling में ही जाता है So that's it for today आज के लिए बस इतना ही जल्दी आप से फिरु मुलाकात होगी किसी नए topic के साथ अब तक के लिए अपना ध्यान लखिए Thank you for watching जैहिंग